यह है 16 एंपियर 5 इंबन पाउर पलक हम इसकी आपको वायरिंग कनेक्शन करके दिखाएंगे आपकी जानकारी के लिए हम बता देते हैं यह इदर 5 इंच होकेट है स्वीच चाहिए यह इंडिकेटर और यह किटकेट फ्यूज है आप पहले फ्यूज में एक वायर को कनेक्ट कर लिजी आउट्पूट टर्मिनल पे वायर का आप दूसरा सिरा यह इदर स्वीच है 16 एंपियर स्वीच है इसके इनपूट टर्मिनल पे कनेक्ट कर लीजिए अब आप वायर स्वीच के आउट्पूट से स्वीच के फेज वाले टर्मिनल पे कनेक्ट कर दीजिए यह स्वीच का आउट्पूट टर्मिनल है वायर का दूसरा सिरा आप कनेक्ट कर दीजिए यह वाला लाइन वाला टर्मिनल है यह नूट्राल है आप लाइन वाले टर्मिनल पे कनेक्ट कर दीजिए अब आप एक ब्लेक कलर की वायर ले लीजिए वायर का एक सिरा आप यह इंडिकेटर के यह वाले टर्मिनल पे कनेक्ट कर दीजिए यह वायर हम कनेक्ट कर रहे हैं इंडिकेटर में नूट्रल के लिए वायर का दूसरा सिरा आप सोकेट के नूट्रल वाले टर्मिनल पे कनेक्ट कर दीजिए यह 16 एंपियर का जो पावर पलग होता है इसका यूज हम AC को पावर देने के लिए गीजर को पावर देने के लिए और माइक्रो ओवेन वगेरा अगर हमारे गर में वहाँ इसका यूज करते हैं अब आप एक वायर ले लिजिए वायर का एक सिरा आप कनेक्ट कर दीजिए यह जो स्विच है इसके इन्पुट टर्मिनल पे यहाँ पे कनेक्ट कर दीजिए ऐसे आप फावी इन्वन पावर प्लक की खुद से वायरिंग कर पाओगी किसी के एल्प लिए वगर वायर की दूसरे सिरे को आप इधर आप देख रहे हो यह है इंडिकेटर यह वाले टर्मिनल पे कनेक्ट कर दीजिए यह हुए इंडिकेटर का फेज वाला टर्मिनल इसमें इन्पुट फेज आप कनेक्ट कर दीजिए किटकेट फ्यूज के इंपुट टर्मिनल पे और वायर अगर बार ऐसे निकलती है इसको आप साथ में मोड दीजिए इन्पुट नूट्रल आप कनेक्ट कर दीजिए शोकेट के नूट्रल वाले टर्मिनल पे ऐसे आप सोला एंपियर फाइफ इन वन पाउर प्लग के कनेक्ट कुछ से कर पाओगी किसी की एल्प लिये बगर उमीद करते हैं यह जो हमने आपको पाउर प्लग के कनेक्ट करके दिखाएं यह अच्छे से आपको समझ में आई होगी अगर आपको समझ में आई हैं तो वीडियो को लाइक करतीजिए इसमें पाउर दे देते हैं इंडिकेटर जलने लग गया और इसका किटकेट फ्यूज निकालते हैं इंडिकेटर अभी ओप हो चुकिया है लगा देते हैं अब इसको आपको टेस्ट करके दिखाते हैं पहले 6 एंपियर सोकेट टेस्ट करवाते हैं आपको यह देखे 6 एंपियर सोकेट अच्छे से काम कर रहा है अब 16 एंपियर सोकेट आपकी जानकारी के लिए हम बता देते हैं इसमें 5-1 क्या है इसमें किटकेट फ्यूज है इंडिकेटर है शुपीच है और इसमें दो सोकेट है एक तो 6 एंपियर और एक 16 एंपियर जो 6 एंपियर और 16 एंपियर कंबाइन्ट सोकेट है इसमें